हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं? मैं ANKIT GOYAL और स्टूडेंट्स आज आप मेरे साथ स्टार्ट करेंगे EBIT EPS Analysis। ये हमारी बुक का चैप्टर नंबर 7 है और याद रखना इस चैप्टर के अंदर हम करेंगे दो कॉन्सेप्ट और वो दोनों ही कॉन्सेप्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट भी है, याद रखना। पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि ईपीएस और ईबीआईटी हम इनको एनालिसिस करते क्यों हैं, और दूसरा हमारा कॉन्सेप्ट है वो है हमारे पास इनडिफरेंस लेवल। लेकिन पहले हम डिस्कस करेंगे EBIT EPS Analysis को। तो देखिए, हमें पहले समझना है कि किसी भी कंपनी का जो ईबीआईटी और ईपीएस है वो क्यों इतना मैटर करता है किसी भी फर्म के लिए। मुझे मार्केट से, देखिए हम पढ़ रहे हैं FINANCIAL MANAGEMENT, तो मुझे बार-बार डिस्कस करना पड़ेगा, हर पॉइंट पर डिस्कस करना पड़ेगा फाइनेंस को। किसी भी फर्म को मनी की रिक्वायरमेंट है तो वो फर्म मार्केट से मनी बोरो करती है, और जो हम मार्केट से मनी बोरो करते हैं उसके मैंने आपको बता चुका हूं हमारे पास बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स हैं। इवन उस ऑल्टरनेटिव्स के कॉम्बिनेशंस भी है। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे मार्केट से 1 करोड़ रुपए की जरूरत है तो मेरे पास उसके इक्विटी शेयर्स इशू भी कर सकता हूं 1 करोड़ के, डिबेंचर्स भी कर सकता हूं, प्रेफरेंस शेयर्स भी कर सकता हूं और लोन भी ले सकता हूं। या फिर मैं ऐसा भी कर सकता हूं कि मैं 50 लाख रुपीस के प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर दूं, 50 लाख रुपीस के इक्विटी शेयर्स इशू कर दूं। या मैं ऐसा कर सकता हूं कि 50 लाख रुपीस के या 40 लाख रुपीस के मैं डिबेंचर्स ले लूं और 60 लाख रुपीस के इक्विटी शेयर्स ले लूं। मतलब मेरे पास बहुत सारे कॉम्बिनेशंस भी बनते हैं फंड रेज करने के। मैं 2 3 चारों सोर्सेस का इस्तेमाल करके भी मार्केट से फंड रेज कर सकता हूं। सपोज करता हूं मैंने जैसे बोला मुझे 1 करोड़ रुपए की जरूरत है, तो 1 करोड़ के लिए मैं क्या करता हूं, मैं 40 लाख रुपीस के इक्विटी शेयर्स इशू कर देता हूं, 20 लाख रुपीस के प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर देता हूं, 30 लाख रुपीस का लोन ले लेता हूं और 10 लाख रुपीस के डिबेंचर्स ले लेता हूं या डिबेंचर्स इशू कर देता हूं। तो अल्टीमेटली ये भी एक कॉम्बिनेशन है। ऐसे ही मेरे पास अलग-अलग प्रपोजल्स होंगे, तो मुझे ये देखना है कि कौन सा प्रपोजल हमारी कंपनी के लिए बेस्ट है। क्लियर है? तो EBIT EPS Analysis, Analysis का मतलब है कि मुझे एनालिसिस करना है कि मेरे पास अगर बहुत सारे प्लान्स अगर दे रखे हैं या बहुत सारे प्रपोजल अगर दे रखे हैं तो मुझे finally which proposal is to be opt so that companies EPS it's to be higher, company, companies EPS to be higher. मुझे कंपनी का ईपीएस लेवल वो ज्यादा से ज्यादा करना है। तो आज की क्लास में हम यही पढ़ेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
जब हम इनडिफरेंस लेवल की बात करेंगे तो मैं आपको वो बताऊंगा। अभी मैं जो बता रहा हूं आपको वो हमारा टॉपिक है, चैप्टर नंबर है हमारे पास 7, EBIT EPS analysis, EBIT EPS analysis. और मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, हम लोग बुक यूज करते हैं डॉक्टर आर पी रुस्तगी की, डॉक्टर आर पी रुस्तगी की हम लोग बुक यूज करते हैं, ठीक है। चलिए, तो अभी हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं। मैं आपको फिर बता दूं, जिस कंपनी का, जिस प्लान का, जिस प्रपोजल का ईपीएस सबसे ज्यादा होगा, कंपनी हमेशा वो ही प्रपोजल ऑप्ट करेगी। और इसीलिए इस चैप्टर को बोला जाता है EBIT। EBIT मतलब प्रॉफिट और ईपीएस मतलब अर्निंग पर शेयर। तो कोई भी शेयर होल्डर, कोई भी इन्वेस्टर या कोई भी कंपनी यही चाहती है कि उसकी कंपनी का ईपीएस लेवल मैक्सिमम हो, जितना हम अर्न कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक। हम कर रहे हैं इलस्ट्रेशन नंबर 7.1 और ये मेरी बुक में पेज नंबर है 200 पर। मेरी बुक में पेज नंबर है इसका 200। पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा। देखिए, ये हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है। First, Bhaskar manufacturer limited has equity shares capital of rupees 5 lakh. याद रखना, ऑफ रुपीज 5 लाख। फेस वैल्यू है मेरे पास 100 रुपीज की। To meet the requirement to extension programs, the company wishes to raise 3 lakh rupees and it having following 4 alternative sources to raise the fund. देखिए अब मुझे क्या बोला गया है कि एक भास्कर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसके पास ऑलरेडी 5 लाख रुपीस के इक्विटी शेयर्स हैं और एक शेयर का जो प्राइस है वो कितना है, 100 रुपीस।
पांच लाख रुपए के शेयर्स हैं और एक शेयर है सौ रुपए का, तो इसका मतलब क्या हुआ कि मेरे पास नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, नंबर ऑफ शेयर्स हो गए मेरे पास फाइव थाउजेंड। अब कंपनी चाहती है कि अपने इस, इस प्रोजेक्ट को और एक्सटेंड किया जाए, जिसके लिए कंपनी को तीन लाख रुपए की और जरूरत है, और उसको तीन लाख रुपए अरेंज करने के लिए they have four alternative plans, plan one, plan two, plan three, plan four. हम देख सकते हैं कि वो तीन लाख रुपए हम कैसे कैसे अरेंज करें। तो सबसे पहले दे रखा है to have full money from the issue of equity share, मतलब तीन के तीन लाख रुपए हम के और हम शेयर्स इशू कर दे। पांच लाख के पहले हैं ही हैं, वो तो सभी के लिए हैं। नए तीन लाख रुपए लेने के लिए हम उसको भी शेयर्स इशू कर देते हैं, तीन के तीन लाख के शेयर्स इशू कर देते हैं। Plan B, to have one lakh rupees from equity shares at par and two lakh rupees from borrowing financial institute ten percent. एक लाख रुपए के मैं शेयर्स इशू कर देता हूं और दो लाख रुपए का लोन ले लेता हूं किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से। हो गए तीन लाख रुपए। देखो ये ऑल्टरनेटिव्स हैं, ये हमें समझना है। Plan C, full money from borrowing ten percent, या तो मैं तीसरे प्लान के अंदर पूरे तीन लाख रुपए मार्केट से लोन ले लेता हूं। और प्लान फोर में क्या है कि वन लाख रुपीस के इक्विटी शेयर्स इशू कर देता हूं और दो लाख रुपए के eight percent preference shares issue कर देता हूं। अब डी प्लान में मुझे बोला गया है कि एक लाख के तो मेरे को इक्विटी शेयर्स इशू करने हैं या करने चाहिए और दो लाख रुपए के eight percent preference shares issue करने चाहिए। तो ये चार प्लान हैं। अब हमें ये बताना है कि इन चारों में से, क्योंकि तीन लाख रुपए चाहिए और तीन लाख रुपए अरेंज करने के लिए मेरे पास चार प्लान दे रखे हैं और उन चारों प्लानों में से कौन सा प्लान मुझे ऑप्ट करना है वो मुझे यहां पे डिसाइड करना है। तो company is expecting earning one lakh fifty thousand और कंपनी की जो एक्सपेक्टिंग अर्निंग है, याद रखना ये जो एक्सपेक्टिंग अर्निंग है इसको हम बोलते हैं EBIT. The corporate tax is thirty percent और कॉर्पोरेट टैक्स या इनकम टैक्स दे रखा है थर्टी परसेंट का। Select a suitable plan out of the above four plans to raise the required fund. जो मुझे फंड चाहिए उसके लिए बताना है कौन सा प्लान मुझे सबसे अच्छा और सबसे सुटेबल रहेगा। ये हमारा क्वेश्चन था। तो चलिए फिर ठीक है, अब हम अपना शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम यहां पे बात करते हैं ओल्ड शेयर्स और मेरे पास है प्लान, यहां पर हम देखेंगे तो प्लान वन के अकॉर्डिंग ये है plan one, plan two, plan three and plan four. We have four plan. Old shares हैं मेरे पास एट द रेट ऑफ हंड्रेड के अकॉर्डिंग। यहाँ पे दे रखा है five thousand, five thousand, five thousand और फाइव थाउजेंड। ये मुझे शेयर्स गिवन है ओल्ड प्लान के अकॉर्डिंग। अब इसके बाद बनता है हमारा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। चार अलग-अलग ऑल्टरनेटिव्स हैं मेरे पास, जिसके अंदर हमें बताया गया है कि हम कैसे कैसे रेस करते हैं मनी। प्लान वन के अंदर है, अगर हम बात करेंगे यहां पर है मेरे पास न्यू शेयर्स, उसके बाद है डेट या फिर लोन जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट का। थर्ड है एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स, ये मुझे हमें दे रखा है, और बोरोइंग हमारे पास यही है, ठीक है। ये हमारे पास तीन ऐसे हमारे पास ये सोर्सेज दे रखे हैं जिनसे मैं फंड रेज करूंगा तीन लाख रुपए। न्यू शेयर्स हैं, डेट दे रखा है या लोन दे रखा है, दोनों का रेट टेन परसेंट है, इसलिए मैंने दोनों को एक साथ लिख दिया, और एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स है। अब देखेंगे न्यू शेयर्स। प्लान वन में बोला गया है कि रुपीस, याद रखना अब मैं रुपीस में लिख रहा हूं, यहां पे तो ओल्ड शेयर्स लिखे हैं मैंने। रुपीस पहले वाले में तीन के तीन लाख मुझे प्लान वन में शेयर से ही इशू करने चाहिए। उसके बाद प्लान टू के अंदर बोला गया है कि मुझे वन लाख रुपीस के इक्विटी शेयर्स इशू करने चाहिए और टू लाख रुपीस की बोरोइंग करनी चाहिए। प्लान सी में बोला गया है कि मुझे तीन के तीन लाख रुपए की बोरोइंग ही करनी चाहिए। और प्लान फोर में बोला गया है कि हमें वन लाख रुपीस के तो इक्विटी शेयर्स इशू करने चाहिए। प्लान फोर में वन लाख रुपीस के इक्विटी शेयर्स इशू करने चाहिए और दो लाख रुपए के दो लाख रुपए के मुझे एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स इशू करने चाहिए। जरा ध्यान से देखेंगे, अब ये हमने यहाँ पे लिख लिया है। देखिए मुझे चार प्लान गिवन है, प्लान वन टू थ्री फोर।
ओल्ड प्लान में मुझे पांच हजार, पांच हजार, पांच हजार शेयर्स गिवन है सौ रुपए के अकॉर्डिंग, इसका मतलब पांच लाख रुपए के शेयर्स थे। अब कंपनी के पास चार प्लान के अकॉर्डिंग मुझे तीन तीन लाख रुपए लेने हैं हर प्लान से। पहले वाले प्लान में बोला कि मेरे को तीन के तीन लाख सिर्फ इक्विटी शेयर्स से लेने हैं, यह रहा इक्विटी शेयर्स और तीन लाख रुपए। प्लान टू में बोला गया कि एक लाख रुपए के इक्विटी शेयर्स लेने हैं और दो लाख रुपए के टेन परसेंट डिबेंचर्स लेने हैं, या फिर बोरोइंग करनी है, एक ही बात है। तो ये भी तीन लाख, ये भी तीन लाख। थर्ड प्लान में बोला गया कि मुझे दस परसेंट का लोन ही लेना है पूरे तीन लाख का। देखिए ये भी तीन लाख, ये भी तीन लाख, ये भी तीन लाख और ये भी तीन लाख। अल्टीमेटली मेरा जो फ-, मुझे जो फंड रेस करना था मार्केट से वो तीन लाख रुपए करना था, इसीलिए लिख के बताया गया पहले ये चीज। और लास्ट फोर्थ प्लान में बोला गया है कि शेयर्स इशू करने हैं मुझे वन लाख रुपीस के और एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स इशू करना है मुझे दो लाख रुपए के। तो ये इस तरीके से मैंने मार्केट में से फंड रेस करना है। अब देखिए, अब अगर हम बात करेंगे कि इन चारों प्लान में से कौन सा प्लान मुझे ऑप्ट करना है तो वो देखते हैं। अब मुझे जो फर्दर इंफॉर्मेशन गिवन है वो है ई बी आई टी, यहां से मुझे इंफॉर्मेशन गिवन है और ई बी आई टी मुझे दे रखा है चारों ही प्लान का, या एक कॉमन दे रखा है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। और ई बी आई टी में से हम माइनस कर देते हैं सबसे पहले इंटरेस्ट। इंटरेस्ट देखिए फर्स्ट के अंदर पूरे में इंटरेस्ट की कहीं बात ही नहीं की गई है क्योंकि लोन है ही नहीं, तो हम मैंने छोड़ दिया। सेकंड में दो लाख रुपए का लोन आप देख सकते हैं, दो लाख रुपए का लोन है टेन परसेंट का, तो दो लाख का टेन परसेंट हो गया बीस हजार, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज ये मैंने लिख दिया। प्लान थर्ड में देखेंगे तीन लाख रुपए का लोन है, थ्री लाख रुपीज का लोन है टेन परसेंट पर, तो ये भी हो गया तीस हजार, थर्टी थाउजेंड ये आ गया। प्लान फोर में या तो शेयर्स है या फिर प्रेफरेंस शेयर्स है, लोन नहीं है तो इसको भी छोड़ दिया। समझ में आ रहा है ना जो मैं लिख रहा हूं? अब इसके आगे चलेंगे, देखते हैं। ये आ गया ई बी टी और इसमें से हम माइनस कर देते हैं टैक्स। और क्वेश्चन में हमें बोला गया है टैक्स है कॉर्पोरेट डिविडेंड, कॉर्पोरेट टैक्स है थर्टी परसेंट का। अब ये आ गया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये one lakh thirty thousand, one lakh twenty thousand और ये आ गया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। क्योंकि याद रखना ये तो ऊपर की जो है ना, ये ऊपर ये तो मैंने नरेशन लिखी है, मेन सॉल्यूशन यहां से स्टार्ट हो रहा है मेरा। टैक्स है थर्टी परसेंट। अब वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का थर्टी परसेंट होता है forty five thousand, one thirty का हो गया थ्री लाख नाइनटी, अ, 39,000, इसका हो गया 36,000 और इसका अगेन 45,000। E A T 1,05,000 ये हो गया, 91,000 ये आ गया, 84,000 ये आ गया और 105,000 ये आ गया। देखिए ये वही फॉर्मेट मैं पूरा कर रहा हूं जो मैंने आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल में कराया है, जो मैंने आपको लिवरेज में भी कराया है या इंट्रोडक्शन में कराया है। तो इसको करने के लिए मुझे अपने उस फॉर्मेट का होना जरूरी है या मुझे उस फॉर्मेट का पता होना जरूरी है, याद रखना। तो सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन वाली क्लास जरूर करनी है या फिर लिवरेज वाली जो क्लास है जिसके अंदर मैंने आपको ये फॉर्मेट बनाना सिखाया था EBIT से लेकर EPS तक का, ये फॉर्मेट आपको पता होना जरूरी है क्योंकि इसका नाम ही क्या है, EBIT EPS Analysis। चलिए इसके आगे चलते हैं अब हम। तो सबसे पहले EBIT माइनस इंटरेस्ट किया तो EBT माइनस टैक्स कर दिया तो EAT। EAT में से हम लोग माइनस कर देते हैं प्रेफरेंस शेयर्स डिविडेंड। अब देखिए प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड कहां पर है, प्रेफरेंस शेयर सिर्फ यहां पर है और डिवि-, सिर्फ और सिर्फ प्लान 4 में है। 2 लाख का 8% तो मतलब हो गया 16,000। ना यहां है, ना यहां है, ना यहां है, तो छोड़ दिया। 16,000 रुपीज प्लान डी में है सिर्फ प्रेफरेंस शेयर्स, इसीलिए प्लान डी में से मैंने माइनस कर दिया, बाकियों में नहीं है तो छोड़ दिया। अब ये आ जाएगा, हम बात करेंगे तो profit for the shares holders, profit for the share holders, तो आ गया one lakh five thousand, ninety one thousand, eighty four thousand और एट्टी नाइन थाउजेंड। इसके बाद लास्ट और फाइनल स्टेप अब हमें करना है, इसको डिवाइड कर देते हैं नंबर्स ऑफ इक्विटी शेयर्स से, नंबर्स ऑफ इक्विटी शेयर्स। अब देखिए शेयर्स कितने हैं, 3 लाख रुपए के शेयर्स है और मुझे पता है एक शेयर 100 रुपए का, तो 3000 शेयर्स यहां पर हो गए। अगर मैं यहां पर एक छोटा सा मैं लिख दूं इसी के, इसी के लिए यहाँ पर 3000 शेयर्स हो जाएंगे, ये वाले यहाँ पर हो जाएंगे, इसके लिए 1000 शेयर्स हो जाएंगे, यहाँ पर तो है नहीं, और यहाँ पर भी 1000 शेयर्स हो जाएंगे। अब आप देखिए ओल्ड शेयर ये है और न्यू ये है, यहाँ पर ओल्ड ये है और न्यू ये है, यहाँ पर तो सिर्फ 5000 ओल्ड ही है और यहाँ पर भी ये मेरे पास शेयर्स हो जाएंगे जो मैंने सर्कल किए हैं। क्लियर हो गया होगा जो मैं बताना चाह रहा हूं, क्योंकि ये रुपीज है, याद रखना, रुपीज को पहले मैंने कन्वर्ट करना है नंबर ऑफ शेयर्स में, तो 3 लाख के तो 30,000, क्योंकि बोला गया एक शेयर कितने का है, 100 रुपए का है, तो यहाँ पर टोटल हो गए 8,000, 6,000, 5,000 और 6,000, तो हम उसको उसी रेशियो में डिवाइड कर देते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले होगा 8,000 से डिवाइड, यहाँ पर 6,000 से, यहाँ पर 5,000 से और यहाँ पर अगेन 6,000 से। तो यहाँ पर लास्ट जो स्टेप आएगा that is called EPS, this function divided by 8,000, तो कितना आ जाएगा अगर हम बात करें तो 105,000 डिवाइडेड बाय 8,000, तो आ गया 13.125, ये आ गया 13.125। सेकंड 91,000 डिवाइडेड बाय 6,000, तो आ गया 15.167, 15.167। नेक्स्ट आ गया 84,000 डिवाइडेड बाय 5,000, तो आ गया 16.8 आ गया, 16.8। एंड लास्ट है 89,000 डिवाइडेड बाय 6,000, तो आ गया 14.833, 14.833। अब आप खुद देख सकते हैं, अगर मैं बात करूंगा कि एज पर दी कंपनी मुझे कौन सा प्रपोजल ऑप्ट करना चाहिए, तो ये साफ-साफ दिखाई दे रहा है मुझे कि मेरा सबसे ज्यादा डिविडेंड किस पर है, 16.8 पर है। तो मैं हर हालत में जो प्रपोजल ऑप्ट करूंगा वो कौन सा होगा, प्रपोजल थर्ड। मेरा प्रपोजल कौन सा होगा, प्रपोजल थर्ड। अब देखिए प्रपोजल थर्ड क्या है, प्रपोजल थर्ड है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ, मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या करना चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ डिबेंचर्स ही या लोन ही लेना चाहिए मार्केट से, ये याद रखना। इसको मैं यहां से हाईलाइट कर देता हूं, ये हमारे यहां पर हाईलाइट हो जाएगा। Proposal 3 is to be accepted because of the higher dividend, यहां पे लिख देते हैं। अगर हम बात करेंगे जो हमारे पास plan 3 is to be Accepted because of higher EPS, because of higher EPS, ये हमारा आंसर आ गया। बस इसे ही हम कहते हैं EBIT EPS analysis, क्योंकि हमें यहां पर यही बताया जाता है कि या हमें यहां पे यही बताना होता है कि अगर मेरे पास बहुत सारे अलग-अलग प्लान हैं तो मुझे उन प्लान्स में से कौन सा प्लान ऑप्ट करना चाहिए सो that मेरी कंपनी को मैक्सिमम अर्निंग पर शेयर हो सके या मैक्सिमम प्रॉफिट हो सके। क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन है मेरे पास 7.2। अब क्वेश्चन है मेरे पास 7.2, अब वो देखते हैं। A limited, A limited has a shares capital of rupees 1 lakh. याद रखना रुपीज 1 लाख है, divided into shares of rupees 10 each, और एक शेयर कितने का है, 10 रुपए के अकॉर्डिंग, तो इसका मतलब नंबर ऑफ शेयर्स हो गए 10,000। It has a major extension program requiring an invest, investment of another 50,000. The management is considering the following alternative for raising the amount. 1 lakh रुपए का मेरे पास अभी ऑलरेडी जो प्रपोजल चल रहा है और 50,000 रुपए मुझे और एक्सटेंशन के लिए चाहिए। अब वो 50,000 अरेंज करने के लिए वी हैव 3 प्लान्स, आप देख सकते हैं ये रहे 3 प्लान। सबसे पहले है कि 50,000 रुपए के मैं शेयर्स इशू कर दूं, सेकंड पर है कि मैं 50,000 रुपए के 12% प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर दूं, और थर्ड है कि मैं 50,000 का लोन या डिबेंचर्स इशू कर दूं। तो पहले इक्विटी है, फिर प्रेफरेंस शेयर्स है, फिर डिबेंचर्स है। अगर मुझे कंपनी का EBIT दे रखा है 40,000 और टैक्स है 30%, तो बताना है कौन सा प्लान एक्सेप्ट करना है। तो चलिए देखते हैं फिर इसको। जैसे पहले वाला था बिल्कुल सेम यहां पर दे रखा है, बस पहले हमारे पास 4 थे पहले वाले क्वेश्चन में और यहां पर हमारे पास 3 है। ये क्वेश्चन है हमारे पास इलस्ट्रेशन 7.2, पेज नंबर है 200। 3 प्लान है, प्लान 3 है तो हम 3 कॉलम बना लेते हैं।
ये प्लान वन रिप्रेजेंट कर रहा है, ये प्लान सेकंड और ये प्लान थर्ड। ओल्ड शेयर्स यहाँ पे रुपीस में लिख देता हूं, वन लाख रुपीस के दे रखे हैं, यहां पर भी वन लाख के हैं, क्योंकि ओल्ड तो याद रखना सभी प्लान्स में कॉमन होता है, वो वन लाख है तो सभी में वन लाख रहेगा। न्यू में दे रखा है मुझे, या तो न्यू शेयर्स हैं और दे रखा है मुझे ट्वेल्व परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स हैं, और थर्ड में दे रखा है टेन परसेंट डेट हैं या डिबेंचर्स हैं। चलिए अब ये क्या दे रखे हैं, यहाँ पे पचास हजार रुपए के हम प्लान वन में शेयर्स इशू कर दें, सेकंड में पचास हजार रुपए के प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर दें और थर्ड में पचास हजार रुपए के डिबेंचर्स इशू कर दें। ये हमारे पास प्लान दे रखा है। और अब हम यहां से करेंगे अपना मेन आंसर स्टार्ट। तो यहाँ की जो हम बात करते हैं वो कैसे करते हैं, ई बी आई टी से करते हैं। किससे करते हैं, ई बी आई टी से। अब अगर हम ई बी आई टी की बात करें तो वो है फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड, और हमारे को टैक्स क्वेश्चन में गिवन है थर्टी परसेंट का, याद रखना टैक्स क्वेश्चन में गिवन है थर्टी परसेंट। ईबीआईटी में से हमने माइनस कर देना है इंटरेस्ट। देखिए प्लान वन में तो इंटरेस्ट है नहीं, प्लान टू में भी इंटरेस्ट नहीं है, प्लान थ्री में है सिर्फ डिबेंचर्स। पचास हजार का दस परसेंट हो जाएगा पांच हजार, तो ना प्लान वन में कुछ फर्क पड़ेगा ना प्लान सेकंड में, सिर्फ थर्ड में से इंटरेस्ट माइनस कर दिया, तो ये आ जाएगा E B T forty thousand, forty thousand और ये हो जाएगा forty five, sorry thirty five thousand. Minus कर दिया हमने फोर्टी माइनस फाइव। इसके बाद हम माइनस कर देते हैं इसमें से टैक्स विच इज थर्टी परसेंट। अब चालीस हजार, फोर्टी थाउजेंड मुझे ईबीटी दे रखा है, थर्टी परसेंट निकालूंगा तो हो जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड, यहां पर भी ट्वेल्व थाउजेंड, यहां पर टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो ये हो जाएगा हमारे पास ई ए टी आ जाएगा ट्वेंटी एट थाउजेंड, ये हो गया ट्वेंटी एट थाउजेंड, ये हो गया और ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड ये आ गया।
इसके बाद हम माइनस कर देते हैं इसमें से प्रेफरेंस शेयर्स डिविडेंड। देखिए जब मैंने आपको पढ़ाना स्टार्ट किया था फर्स्ट क्लास के अंदर मैंने ये फॉर्मेट बनवाया था और मैंने बोला था कि ये हमारा फॉर्मेट आने वाले कई चैप्टरों में काम आएगा। फिफ्थ में भी मैंने आपको इसका यूज बताया, समझाया था इसको, सिक्स्थ में भी समझाया और अब सेवेंथ में भी समझा रहा हूं। मैं आपको ये फॉर्मेट कितनी बार समझा रहा हूं ये आप देख सकते हैं। बहुत सारे और ऑलमोस्ट चैप्टर्स में इस फॉर्मेट का यूज होगा, इवन इससे नेक्स्ट वाले में फिर इस चैप्टर का यूज होगा। तो चलिए देखते हैं आगे। अब प्रेफरेंस शेयर्स डिविडेंड। अब देखिए प्रेफरेंस शेयर्स कहां पर है, फर्स्ट वाले प्रपोजल में तो है नहीं, सेकंड वाले प्रेफरेंस शेयर्स है सिर्फ सेकंड प्रपोजल में। पचास हजार का बारह परसेंट तो आ गया छह हजार। ना फर्स्ट में है ना थर्ड में है, सिर्फ सेकंड प्रपोजल में है, तो वो हमने यहां से लिख दिया। तो ये अट्ठाईस हजार एज इट इज, ये आ गया बाईस हजार और ये आ गया twenty four thousand five hundred. यार हो सकता है आप में से किसी बच्चे को जो मैं हिंदी में काउंटिंग बोल देता हूं, हिंदी में नंबर्स बोल देता हूं बाईस हजार अट्ठाईस हजार, हो सकता है किसी को नहीं भी समझ आते हो, तो कोई बात नहीं, अगर मैं बाय चांस हिंदी में बोल रहा हूं तो आपको साथ साथ मैं लिखता भी हूं तो आपको समझ में जरूर आ जाएगा। ठीक है, twenty eight thousand, twenty two thousand and twenty four five hundred. अब यहां पर आ गया है profit for the shares holders, ये हमारे पास अमाउंट आ गया। इसको हम डिवाइड कर देते हैं नंबर्स ऑफ इक्विटी शेयर से, नंबर्स ऑफ इक्विटी शेयर्स। अब नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स कितने हैं, एक शेयर का जो प्राइस बोला गया है वो दस रुपए बोला गया है। अब यहाँ पे देखिए ये भी रुपीज में है और ये भी रुपीज में है। यहाँ पर टोटल हो गए one lakh fifty thousand rupees के शेयर्स हो गए और एक शेयर है दस रुपए का, तो one lakh fifty thousand divided by ten, तो ये इसका मतलब हो गया पंद्रह हजार, फिफ्टीन थाउजेंड हो गया। सेकंड वाले केस में क्या होगा, यहां पर तो शेयर्स है नहीं तो सिर्फ ये वाले हैं, वन लाख डिवाइडेड बाय टेन का मतलब हो जाएगा दस हजार, और यहां पर भी सिर्फ यही है, ओल्ड में न्यू में तो है नहीं, तो यहां पर भी हो जाएगा टेन थाउजेंड। अब हम देखते हैं हमारा ईपीएस क्या आएगा, ईपीएस, ईपीएस इसको इससे डिवाइड किया तो कितना आ गया, twenty eight thousand divided by fifteen thousand, तो आ गया one point eight six seven, one point eight six seven. ये साफ साफ दिखाई दे रहा है हमारे को कि टू पॉइंट टू और यहाँ पे आ गया टू पॉइंट फोर फाइव। अब आप खुद देखिए कि हमें यहाँ से खुद पता चल रहा है कि हमारा मैक्सिमम ईपीएस कौन से प्रपोजल में है, प्रपोजल थर्ड के अंदर, तो हम यही ऑप्ट करेंगे। हमारा मैक्सिमम ईपीएस कौन से प्रपोजल में है, थर्ड के अंदर, तो हम यही ऑप्ट करेंगे। फिर वही प्लान थर्ड कौन से वाला है, डिबेंचर्स वाला।
प्लान थर्ड कौन से वाला है? डिबेंचर्स वाला, तो हम यही ऑप्ट करेंगे। Plan third is to be accepted. और मैंने आपको इंट्रोडक्शन के टाइम पे फिर बता रहा हूं, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था या फिर जब कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर पढ़ाया था तब भी बताया था कि हमारे को डिबेंचर्स या फिर लोन में एक बेनिफिट मिलता है। और बेनिफिट क्या होता है, हमें जो भी हम इंटरेस्ट पे करते हैं, जो हमने जैसे यहाँ पे पांच हजार रुपए इंटरेस्ट पे किया तो हमें कहीं ना कहीं टैक्स बेनिफिट मिल जाता है। देखो यहाँ पर भी बारह हजार रुपए टैक्स पे किया, यहाँ पर भी बारह हजार किया, लेकिन यहाँ पे दस हजार पांच सौ किया, तो वो जो टैक्स बेनिफिट मिलता है कहीं ना कहीं इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स या इंटरेस्ट ऑन लोन के ऊपर यही मुझे बेनिफिट भी दिलाता है। लेकिन ह-, ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बार यही बेस्ट हो, ये तो इंटरेस्ट रेट के ऊपर भी कहीं ना कहीं मैटर करता है, ठीक है, बट टैक्स बेनिफिट होता है। तो यहां पर भी प्लान थ्री ही एक्सेप्टेड है। अच्छा, इसके अंदर ना हमारे को इसका एक बी पार्ट भी दे रखा है। उसने बोला है कि अगर EBIT मेरा फोर्टी थाउजेंड का फोर्टी थाउजेंड होता तो हम क्या करते, जैसे मैंने करके दिखा दिया है, और अगर मेरा EBIT इंक्रीज हो जाता दस हजार से, मतलब पहले EBIT कितना था फोर्टी थाउजेंड और नए वाले में EBIT कितना लिखता फिफ्टी थाउजेंड, तो आप नए वाला खुद करेंगे, वो आपकी प्रैक्टिस के लिए है। यहां पर आपने सिर्फ फिफ्टी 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 करना है, बाकी पूरा सेम करना है, और जिसका ईपीएस सबसे ज्यादा आएगा वही एक्सेप्टेड होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको सॉल्यूशन में दिखा भी रहा हूं। सिर्फ इतना करना है कि पहले वाले में मैंने फोर्टी लिया और नए वाले में फिफ्टी लिया, बाकी आप ईपीएस निकालेंगे तो इसका आ गया two point three three, two point nine zero और फाइव, थ्री पॉइंट वन फाइव। तो बेस्ट अभी भी प्लान थ्री ही हुआ। बस इतना आपको करना था, क्लियर हो गया होगा। ये हमारा जो कॉन्सेप्ट था ये होता है EBIT EPS analysis का, कि हमने सिर्फ ये एनालिसिस करना है अपने प्रपोजल्स, प्लान्स और अपने प्रॉफिट को देखते हुए कि किस फर्म का ईपीएस सबसे ज्यादा आ रहा है। जिस फर्म का ईपीएस सबसे ज्यादा आएगा वो मैं एक्सेप्ट कर लूंगा। क्लियर? गुड। एक क्वेश्चन मैं अभी इस बेसिक का ही एक क्वेश्चन और करा रहा हूं, उसके बाद हम चलेंगे अपना इनडिफरेंस लेवल की तरफ। चलिए तो एक क्वेश्चन और देखते हैं हम इसका। अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा वो समझने वाला है, उसकी लैंग्वेज थोड़ी और अच्छी है, तो अब वो स्टार्ट करते हैं। देखिए इसकी, इस क्वेश्चन की थोड़ी सी लैंग्वेज हमें जरूर समझनी पड़ेगी, क्योंकि इसकी ना लैंग्वेज थोड़ी सी समझने वाली है, थोड़ी सी टिपिकल है। अ कंपनी नीड्स ट्वेल्व लाख रुपीस। अब कंपनी की जरूरत है बारह लाख रुपए की for the installation of a new factory.
Which is expected to earn EBIT 2 lakh rupees. अब मुझे दे रखा है कि कंपनी को 12 लाख रुपीस की जरूरत है और वो 12 लाख अरेंज करने के लिए कंपनी क्या करती है वो हमें नीचे इंफॉर्मेशन है। और अगर मैं ये फैक्ट्री लगा लेता हूं या फैक्ट्री मैं इसको स्टार्ट करता हूं तो मुझे EBIT, मुझे जो प्रॉफिट होगा वो हर साल कितना होगा, 2 लाख रुपीस का। The company has the objective of maximise the earning per share. देखिए ये तो बताने की जरूरत ही नहीं है, हमें पता है कि कंपनी को जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, जो हमारा कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है वो अर्निंग पर शेयर को मैक्सिमाइज करने का है। यहां पे बोल ही दिया है कि ईपीएस सबसे ज्यादा होना चाहिए। <clears throat> It is considering the possibilities of using equity share plus raising a debt of rupees 2 lakh, 6 lakh and 10 lakh. अब हमें बोला गया है कि हम लोग इक्विटी शेयर्स भी इशू करते हैं और डेट भी इशू करते हैं और हमें टोटल चाहिए 12 लाख रुपए। तीन प्लान के अकॉर्डिंग प्लान 1 में मुझे बोल रखा है कि हम लोग 2 लाख रुपए का डेट इशू करेंगे, प्लान बी में दे रखा है 6 लाख रुपए का डेट इशू करेंगे और प्लान सी में दे रखा है 10 लाख रुपीस का डेट इशू करते हैं। The current market price of equity shares is 40 और आज का जो प्राइस है वो 40 है। Will drop to rupees 25 if borrowing exceed 7.5 lakh. जैसे ही मेरा लोन 7,50,000 से ज्यादा होगा, मेरा जो एक शेयर का जो प्राइस है वो 40 रुपए से घटकर 25 रुपए रह जाएगा। यही वो लाइन है जो हमें समझनी है। अभी मैं इसको जब नरेशन लिखूंगा मैं यहां पर तो मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा। द कॉस्ट ऑफ बोरोइंग दे रखी है, मेरी बोरोइंग कॉस्ट क्या होगी। अगर मैं बोरोइंग 2,50,000 से कम कम करता हूं तो इंटरेस्ट रेट होगा 10% का। अगर मेरा 2,50,000 से ज्यादा हो जाती है बोरिंग 6.25 लाख तक तो 14% का हो जाएगा, और अगर उससे ज्यादा बोरिंग होती है 16% का होगा और टैक्स है 30%। चलिए क्वेश्चन देखते हैं अब हम। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत अच्छी लैंग्वेज है इसकी, समझते हैं। देखिए ये है इलस्ट्रेशन नंबर 7.3, इंपॉर्टेंट इलस्ट्रेशन है ये, याद रखना, ठीक है। मुझे प्लान दे रखे हैं तीन, प्लान 1, प्लान 2 और प्लान 3। सबसे पहले यहां पर मुझे ओल्ड कुछ भी इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है तो हम ओल्ड की बात नहीं करेंगे। मुझे सिर्फ बोला गया है कि मेरे पास डेट है, डेट दे रखा है 2 लाख रुपीस का पहले प्लान में, 6 लाख रुपीस का सेकंड प्लान में और 10 लाख रुपीस का थर्ड प्लान में। ये हमें बोल रखा है डेट के लिए, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर वो अलग-अलग है। हमें, मैंने दिखा देता हूँ मैं एक बार आपको दोबारे से। अगर मेरा डेट दस, अगर मेरा डेट 2,50,000 तक होता है, अप टू 2.50 लाख, तो सिर्फ 10% इंटरेस्ट है। और अगर 2,50,000 से ज्यादा होता है लेकिन 6,25,000 तक होता है तो मेरा लगता है 14%, और अगर 6.25 से ज्यादा होता तो 16%। तो यहाँ पर हमें बोला गया है 2 लाख रुपीस तक है तो लगेगा 10% का। अगर 2,50,000 से ज्यादा हो जाता है 6.25 लाख तक तो 14% का, क्योंकि ये 6,25,000 से कम है। और अगर छह लाख पच्चीस हजार, six lakh twenty five thousand से ज्यादा हो जाएगा तो 16% हो जाएगा। ये एक पॉइंट अलग दे रखा है इसलिए मैंने इसको अलग लिख दिया। अब हम चलते हैं आगे। अब एक बात बताइए, टोटल रिक्वायरमेंट है कितने की? 2 लाख। टोटल रिक्वायरमेंट है 12 लाख रुपए की। हमें बोल रखा है क्वेश्चन में कि कंपनी नीड्स 12 लाख रुपीस और मेरा डेट इशू किया सिर्फ और सिर्फ 2 लाख रुपए का, तो इसका मतलब शेयर्स या इक्विटी शेयर्स इशू कितने की करी होगी अगर हम देखें तो, जब टोटल 12 लाख रुपए चाहिए और फर्स्ट प्लान के अंदर मैंने सिर्फ 2 लाख रुपए का डेट इशू किया है, तो इसका मतलब 10 लाख रुपए के मैंने शेयर्स इशू करे होंगे। यहां पर 6 लाख रुपए का डेट है तो 6 लाख रुपए के इक्विटी, क्योंकि टोटल 12 लाख होगा। यहां पर अगर डेट मेरा बार-, 10 लाख है तो इक्विटी शेयर्स कितने हो गए, 2 लाख रुपए के, तब जाकर ये मेरा 12 लाख बनेगा। ये समझने वाला पॉइंट था। चलिए अब आगे चलते हैं। इसके आगे अब ना यहां पर एक जो पॉइंट है वो समझने वाला है, पर शेयर प्राइस। ये क्यों लिख रहे हैं वो भी आगे पता चल जाएगा आपको। हमें बोला गया है कि अगर मेरा डेट सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीस तक होता, देखिए यहां पर ये वाला पॉइंट दोबारा देखो जो मैंने स्पेशली बोला है, the current market price of shares is 40 and will drop to rupees twenty-five, 25 if the borrowing exceed seven lakh fifty thousand. जैसे ही मेरा लोन, बोरोइंग कहते हैं लोन को, जैसे ही मेरा लोन सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड को क्रॉस करेगा, यहां पर लोन 2 लाख का है, क्रॉस नहीं किया तो मेरा शेयर प्राइस 40 का रहेगा। यहां पर भी से-, 6 लाख है, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड क्रॉस नहीं किया तो मेरा 40 रहेगा। लेकिन यहां पर बोरोइंग हो गई 10 लाख रुपए की, जैसे ही मेरा बोरोइंग सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड को क्रॉस करेगी, मेरा एक शेयर का जो प्राइस है वो डाउन होकर कितना हो जाएगा, सिर्फ 25 का रह जाएगा।
अब यहाँ पे लिखेंगे हम नंबर्स ऑफ इक्विटी शेयर्स। आप खुद देखिए टोटल ये रुपीज में है। अगर मैं 10 लाख रुपए के शेयर्स इशू करूंगा और एक शेयर का प्राइस 40 होगा तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे, 10 लाख डिवाइडेड बाय 40, तो इसका मतलब 25,000 शेयर्स हो गए। यहां पर 6 लाख डिवाइडेड बाय 40 का मतलब हो गया 15,000 शेयर्स हो गए। 2 लाख डिवाइडेड बाय 25 का मतलब हो गया 8,000 शेयर्स हो जाएंगे। ये पॉइंट मुझे समझना था, मैंने यहां पे ये बता दिया है, याद रखना, ये मैंने मार्क कर दिया। अब जाकर मैंने पूरी की पूरी जो हमारी नरेशंस है, जो क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन है, वो मैंने सिस्टमेटिक वे से लिख ली है और ये आपको समझ में भी आ गई होगी। अब हम चलते हैं इसके आगे, जो हमारा पॉइंट है, अब जरा उसकी तरफ चलते हैं। यहां पर हम लिखेंगे अब अपना EBIT। EBIT दे रखा है 2 लाख रुपए का, वो तो सभी प्रपोजल्स के लिए है, सभी प्लान्स के लिए है, 2 लाख रुपए। इसमें से लेस कर देते हैं इंटरेस्ट। यहां पर 2 लाख का 10% दे रखा है 20,000, यहां पर 6 लाख का 14% दे रखा है 84,000, और यहाँ पे 10 लाख का 16% दे रखा है 1,60,000। तो 1,80,000 ये आ गया, 1,16,000 ये आ गया और 40,000 ये आ गया। ये EBT, इसमें से लेस कर देते हैं हम लोग अपना टैक्स, और जो क्वेश्चन में टैक्स दे रखा है वो 30% का दे रखा है। तो यहां पर 54,000, 116000 इंटू 30%, तो आ गया 34,800, 34,800। यहाँ पर 12,000, 600012 ये आ गया, 1,26,000 ये आ गया, और 81,200 ये आ गया, और 28,000 ये आ गया। ये आ गया EAT। प्रेफरेंस शेयर्स यहाँ पर है नहीं, तो इसके बाद प्रेफरेंस शेयर माइनस करने की जरूरत नहीं है, सीधा डिवाइड कर देंगे नंबर्स ऑफ इक्विटी शेयर्स से। नंबर्स ऑफ इक्विटी शेयर्स जो 25,000 है, यहाँ पर फर्स्ट वाले में 25,000, सेकंड वाले में 15,000 और थर्ड वाले में 8,000। तो क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा EPS 126,000 डिवाइडेड बाय पच्चीस हजार, तो आ गया five point five point zero four तो एक का आ गया, eighty one two hundred divided by fifteen thousand तो आ गया five point four one, five point four one दूसरे का आ गया, और twenty eight thousand divided by eight thousand तो ये आ गया three point five, three point five इसका आ गया। अब आप खुद देखिए कौन सा प्रपोजल एक्सेप्ट करना चाहिए। हम देख सकते हैं कि बीच वाला जो प्रपोजल है ये हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, ये वाला प्रपोजल जिसके अंदर क्या है, जिसके अंदर अगर हम बात करेंगे तो इस प्रपोजल के अंदर छह लाख रुपए के डिबेंचर्स और छह लाख रुपए के इक्विटी शेयर्स हमें मार्केट में इश्यू करने चाहिए for the maximise the EPS. ये हमारा आंसर है। क्लियर हो गया होगा। तो ये टॉपिक समझ में आ गया। इसे कहते हैं EBIT EPS analysis. हमें सिर्फ ये देखना होता है कि प्रॉफिट को देखकर मेरा कितना, किस प्रपोजल से ज्यादा से ज्यादा ईपीएस आएगा। जिस प्रपोजल से जितना ज्यादा ईपीएस आएगा वो प्रपोजल कंपनी के लिए या वो प्रपोजल इन्वेस्टर के लिए सबसे बेनिफिशियरी होता है। तो चलिए फिर मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास के अंदर इसके आगे का टॉपिक जिसके अंदर हम करेंगे इनडिफरेंस लेवल। यहां तक अगर किसी बच्चे को कोई डाउट हो तो मेरे से जरूर डिस्कस कर ले।